Welcome on Ambition Nursing Classes. तो आज का हमारा टॉपिक है लिम्फोमा। तो लिम्फोमा क्या होता है? जो लिम्फेटिक सिस्टम होता है उसका कैंसर जब हो जाता है तो उसे ही हम क्या बोलते हैं? लिम्फोमा बोलते हैं। और लिम्फेटिक सिस्टम में कौन कौन से ऑर्गन होते हैं? जैसे लिम्फ वेसल्स होगी, लिम्फ नोड और उसमें स्प्लीन और थाइमस ग्लैंड, ये इसमें शामिल होते हैं लिम्फेटिक सिस्टम में। इसमें कहीं पर भी अगर हमें कैंसर देखने को मिलता है हम उसे क्या बोलते हैं? लिम्फोमा बोलते हैं। जो लिम्फोमा होता है यानी लिम्फेटिक सिस्टम का जो कैंसर होता है वो गुच्छे के टाइप में मतलब होता है। बहुत सारी जो सेल्स होती है वो एक ही जगह पर डेवलप होने लगती है, उसे ही हम बोलते हैं लिम्फोमा। तो मैंने एक स्ट्रक्चर बनाई है लिम्फेटिक सिस्टम की, यहाँ पर बनाई है लिम्फ नोड। ये लिम्फ नोड है, मैंने इसके इसे एनलार्ज करके यानी बड़ा करके दिखाया है। यहाँ पर ये वेन है ब्लू कलर से जो शो हुई है, ये आर्टरी है जो ब्लड लेकर के जाती है और वेन होती है जो ब्लड को लेकर के आती है। ये एक नॉर्मल लिम्फ नोड है यानी नॉर्मल लिम्फ नोड ये जो मैंने इधर बनाई हुई है लिम्फ। ये लिम्फ नोड से क्या निकल रही है? लिम्फ वेसल से निकल रही है इस तरह से। तो ये एक नॉर्मल स्ट्रक्चर हो गई लिम्फ नोड की। इधर क्या है? एबनॉर्मल स्ट्रक्चर है लिम्फ नोड की। तो एबनॉर्मल लिम्फ नोड यहाँ पर जो है कैंसर हो गया है यानी लिम्फोमा यहाँ प्रेजेंट है। तो जो लिम्फ है वो एनलार्ज हो गई यानी साइज में क्या हो गई, बड़ी हो गई। जैसे नॉर्मल जो थी वो इतनी बड़ी लिम्फ थी, इतने बड़ी जो थी लिम्फ नोड थी, और वो जब उसमें कैंसर प्रेजेंट हो गया है तो वो इतनी बड़ी होकर हो गई यानी लिम्फ जो है वो एनलार्ज होनी शुरू हो गई और वो अलग ही हमें दिखाई देती है यहाँ पर नेक के रीजन में या फिर हैंड पर कहीं पर भी वो हमें शो हो सकती है। तो ये था एक नॉर्मल सी लिम्फेटिक सिस्टम के बारे में बात के किस तरह से मतलब कहीं पर भी ये जो लिम्फ नोड है ये कहीं पर भी इसमें कैंसर हो सकता है या पूरे लिम्फेटिक सिस्टम में कहीं पर भी हमें देखने को मिल सकता है। स्प्लीन में हो सकता है, थाइमस ग्लैंड में हो सकता है या कहीं पर भी जो लिम्फ वेसल्स है वहाँ पर भी कहीं हो सकता है। तो ये था एक स्ट्रक्चर लिम्फोमा की, यानी लिम्फोमा मैंने शो किया है, इसमें दर्शाया है। अब हम बात करते हैं डेफिनेशन की, लिम्फोमा क्या होता है। तो the cancer of lymphatic system, यहाँ पर भी वही डेफिनेशन में वही बात कही गई है, जो कैंसर है of lymphatic system is called as lymphoma, यानी लिम्फेटिक सिस्टम का जो भी कैंसर है उसे हम क्या बोलते हैं, लिम्फोमा बोलते हैं।
और ये मेनली कितने टाइप्स का होता है, अब टाइप्स की बात कर लेते हैं। ये दो टाइप्स का होता है। दो टाइप्स का कौन कौन सा, एक तो Hodgkin Lymphoma और एक होता है नॉन Hodgkin Lymphoma. ये Hodgkin Lymphoma कोई एक वैज्ञानिक थे जिनके नाम पर इसका Hodgkin Lymphoma नाम पड़ा, और ये नॉन Hodgkin Lymphoma. तो नॉन Hodgkin Lymphoma में क्या देखने को मिलता है, रे, रेड स्टीनबर्ग सेल जो होती है, जो एक डब्ल्यू बी सी का टाइप है, उसमें क्या होता है, जैसे मैं यहाँ पर बना देता हूँ, ये सेल्स है रेड स्टर्नबर्ग सेल। इसमें क्या होता है, ये कई कई न्यूक्लियस हो जाते हैं इसके अंदर, यानी नॉर्मल सेल में एक ही न्यूक्लियस पाया जाता है, लेकिन यहाँ पर काफ़ी न्यूक्लियस देखने को मिलते हैं, दो या दो से ज़्यादा भी न्यूक्लियस देखने को मिलते हैं एक सेल में। तो ये किस में होता है, Hodgkin Lymphoma में। नॉन Hodgkin Lymphoma में क्या होता है, जो बी सेल होती है, टी सेल होती है, यानी लिम्फेटिक सिस्टम में जो डब्ल्यू बी सी होती है, टी सेल और बी सेल और कौन सी नेचुरल किलर सेल, ये तीन सेल होती है मेनली। उसमें क्या होता है, वे मतलब बहुत ज़्यादा संख्या में ग्रो होना शुरू हो जाती है, उसे हम बोलते हैं नॉन Hodgkin Lymphoma. वैसे जो नॉन Hodgkin Lymphoma होता है, इसमें जो लिम्फोमा के बहुत सारे टाइप्स होते हैं, लेकिन मैंने एक तरह से मोटे तौर पर बताया है कि नॉन Hodgkin Lymphoma में क्या होता है। इसके ये एक ग्रुप है, ये जो कैंसर होते हैं ये Lymphoma Cancer का ग्रुप होता है। इसमें सिर्फ यही जो मैंने बताया रेड स्टर्नबर्ग सेल होती है, उसमें दो या दो से ज़्यादा न्यूक्लियस देखने को मिलते हैं। अब हम देखते हैं रिस्क फैक्टर क्या-क्या देखने को मिलते हैं जब हम लिम्फोमा Hodgkin Lymphoma की बात करते हैं। तो इसमें स्टीनबर्ग जो वायरस होता है उसकी वजह से लिम्फोमा देखने को मिलता है, Hodgkin Lymphoma. और किसी की एज अगर 50 से अबव है तो तब देखने को मिल सकता है। फैमिली हिस्ट्री है कोई लिम्फोमा की तो तब भी ये देखने को मिल सकता है Hodgkin Lymphoma. या फिर कोई एच I V patient है या N H I V infection infected patient है तो उसमें भी क्या देखने को मिल सकता है, या उसे रिस्क है Hodgkin Lymphoma होने की। अब देखते हैं हम नॉन Hodgkin Lymphoma के रिस्क फैक्टर क्या क्या है। न्यूक्लियर रेडिएशन एक्सपोजर, जो न्यूक्लियर रेडिएशन होती है उसके एक्सपोजर में आ जाना, तो तब हमें क्या देखने को मिलता है, non Hodgkin lymphoma. Auto immune disease, कोई भी ऑटो इम्यून डिजीज़ हुई हो, जब जो अपना बॉडी है वो अपने ही खिलाफ क्या करने लगती है, अपनी बॉडी के खिलाफ ही एंटीबॉडी बनाना शुरू कर देती है, तो उसे हम बोलते हैं ऑटो इम्यून डिजीज़। या इम्यून डिफिशियंसी हो गई है, जैसे एचआईवी में होती है ना इम्यून डिफिशियंसी, तो किसी भी वजह से क्या हो गई है, इम्यून की इम्यून सिस्टम है वो हमारा वीक हो गया है, तो उस वजह से भी ये देखने को मिल सकता है। या फिर वायरल और बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से भी हमें क्या होने के चांसेस है, नॉन Hodgkin Lymphoma. अब हम बात करते हैं साइन एंड सिम्टम या क्लासिकल सिम्टम क्या क्या देखने को मिलते हैं इसमें। तो क्लासिकल सिम्टम सबसे पहले होगा इसमें स्वेलिंग लेग एंड एंकल, यानी सूज जाएगी। स्वेलिंग का मतलब होता है सूज जाना, यानी कहीं पर भी जैसे ये लिम्फ है ये बड़ी हो गई तो इस तरह की स्ट्रक्चर बन जाएगी, मतलब सूज जाएगी, वहाँ पर बम्प सा देखने को मिलेगा एक तरह से। तो लेग कहाँ पर, लेग और एंकल, पैरों में, और कहाँ पर एंकल का मतलब होता है जो टखने होते हैं उनमें। लॉस ऑफ एपेटाइट, इसमें क्या होगा, भूख नहीं लगेगी, जो भूख है वो कम हो जाएगी। फिर एक होता है bloating sensation in abdomen, abdomen के अंदर ब्लोटिंग सेंसेशन हो जाती है। ब्लोटिंग सेंसेशन का मतलब होता है पेट भरा भरा सा हो जाएगा और बड़ा दिखने लगेगा, जैसे गैस या कोई फ्लूइड मतलब पेट के अंदर इकट्ठा हो जाए, तो उस तरह की इसमें फीलिंग आएगी। एनोरेक्सिया, एनोरेक्सिया का भी यही मतलब है कि मतलब जो है भूख नहीं लगेगी उसमें। और एनलार्ज टॉन्सिल, एनलार्ज टॉन्सिल, जो टॉन्सिल होते हैं यहाँ पर टॉन्सिल होते हैं हमारे माउथ में दोनों साइड में जो ओरल कैविटी होती है उसमें पाए जाते हैं टॉन्सिल। ये भी एक किसका पार्ट है, लिम्फेटिक सिस्टम का ही पार्ट है टॉन्सिल। तो उसमें क्या वे बड़े हो जाते हैं टॉन्सिल। फीवर, फीवर देखने को मिल सकता है इसमें, या फिर फटीग, फटीग थकान सी, ब्रीथलेसनेस, ब्रीथलेसनेस क्या होता है, जब शॉर्टनेस हो जाती है ब्रीथ की, यानी एक तरह से डिफ़िकल्टी इन ब्रीथिंग। इचिंग यानी खुज खुजली वगैरह होनी शुरू हो जाएगी। परसिस्टेंट कफ, परसिस्टेंट कफ का मतलब होता है लगातार खांसी आना, उसे हम बोलते हैं परसिस्टेंट कफ। वेट लॉस होना शुरू हो जाएगा इसमें। हेडेक, सिर में जो है दर्द रहना शुरू हो जाएगा इसमें। नाइट स्वेटिंग, नाइट स्वेटिंग यानी रात में सोते वक्त क्या होगा, पसीने आएंगे उसमें, पसीने आने शुरू हो जाएंगे और टायर्डनेस, थकान रहेगी इसमें। फिर क्या देखने को मिलता है इसमें, Painless swelling in lymph node, यानी जो लिम्फ नोड है उसमें स्वेलिंग हो जाएगी, जैसे हमने बताया ये स्वेल हो जाएगी और यहाँ पर पेन नहीं होगा। इस नोड में जहाँ पर भी स्वेलिंग देखने को मिलेगी वहाँ पेन नहीं देखने को मिलेगा, यानी पेनलेस होगी स्वेलिंग। अब हम देखते हैं डायग्नोस्टिक इवेल्युएशन, कि डायग्नोस्टिक इवेल्युएशन क्या क्या करेंगे। सबसे पहले हम फिजी हिस्ट्री कलेक्शन करेंगे, फिर फिजिकल एग्जामिनेशन करेंगे पेशेंट का, यूएसजी करेंगे, अल्ट्रासोनोग्राफी, उसमें ब्लड टेस्ट कर सकते हैं कि कोई इन्फेक्शन तो नहीं है, कोई बैक्टीरिया या वायरस की वजह से तो नहीं, लिम्फ में कोई दिक्कत या फिर जो लिम्फोमा है उसे डिटेक्ट करने के लिए हम ब्लड टेस्ट कर सकते हैं। Bone marrow biopsy, bone marrow biopsy कर सकते हैं। बोन मैरो बायोप्सी क्यों कर सकते हैं? क्योंकि जो है बोन मैरो इरेगुलर प्रोडक्शन करना शुरू कर दें बी लिम्फोसाइट का, टी लिम्फोसाइट का, और बायोप्सी करेंगे इसमें। बायोप्सी जहाँ भी जो भी स्वेलिंग एरिया है या फिर ट्यूमर की साइट है वहाँ से हम क्या बायोप्सी करेंगे। सीटी स्कैन करेंगे, एमआरआई करेंगे इसमें इमेजेस देखने के लिए। फिर हम क्या करेंगे इसमें लास्ट में मैनेजमेंट के मैनेजमेंट के तौर पर हम क्या क्या चीज़ें करेंगे। वॉचफुल वेटिंग, वॉचफुल वेटिंग का मतलब क्या होता है कि तब तक हम इसे देखते रहेंगे जब तक हमें सिम्टम शो होने शुरू ना हो जाए, तो ये वॉचफुल वेट वेटिंग होता है। फिर उसके बाद हम कौन सी थेरेपी देंगे, कीमोथेरेपी दे सकते हैं इसमें, उसमें कई सारे केमिकल्स का यूज करते हैं। फिर रेडिएशन थेरेपी का यूज करते हैं। रेडिएशन केमिकल थेरेपी में भी हम क्या करते हैं, केमिकल या ड्रग्स का यूज करके जो मतलब एबनॉर्मल सेल है या कैंसरस सेल है उन्हें डिस्ट्रॉय करते हैं। उसमें रेडिएशन की मदद से भी हम क्या करते हैं, जो कैंसरस सेल है या कैंसरस ग्रोथ है उसे हम डिस्ट्रॉय करते हैं। Stem cell transplantation, stem cell transplantation क्या होता है, जो जैसे जहाँ से जो प्रोडक्शन होता है टी लिम्फोसाइट का, बी लिम्फोसाइट का, तो जो सेल्स प्रोडक्शन करती है इनका, वो उसे ही हम बोलते हैं स्टेम सेल, स्टेम सेल। तो उसी का हम ट्रांसप्लांटेशन कर देंगे, जिससे जो बी लिम्फोसाइट हो गया, टी लिम्फोसाइट हो गया, या नेचुरल नेचुरल किलर सेल होती है वो नॉर्मल रूप में बनना शुरू हो जाए। बायोलॉजिक थेरेपी, बायोलॉजिक थेरेपी जो बैक्टीरिया या वायरस वगैरह से मतलब मॉडिफाई करके बनाई जाती है, उससे वो थेरेपी दे सकते हैं। इसमें स्टीरोइड ट्रीटमेंट या स्टीरोइड थेरेपी इसमें दे सकते हैं। इसमें लास्ट में क्या कर सकते हैं हम, सर्जरी कर सकते हैं, क्योंकि जहाँ पर भी कैंसर की या ट्यूमर की ग्रोथ देखने को मिल सकती है उस हिस्से को हम सर्जरी के मदद से निकाल सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं।
तो ये आज का टॉपिक था, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ, आ गया होगा। अगर कोई डाउट बचता है तो हमें कमेंट में बता सकते हैं, और अगर वीडियो अच्छी लगती है तो please like share and subscribe. Thank you. आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका।